नमस्कार दोस्तों, राहुल गांधी की संसद सदस्यता रद्द होने के मामले पर अमेरिका के बाद अब जर्मनी का बड़ा बयान आया है। बता दें, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी को मानहानि केस में दो साल की सजा सुनाने के बाद लोकसभा सचिवालय ने उनकी संसद सदस्यता रद्द कर दी थी। राहुल गांधी की सदस्यता रद्द होने के बाद अब देश विदेश से लगातार प्रतिक्रियाएँ आ रही हैं। लोकसभा की ओर से राहुल गांधी की सदस्यता रद्द करने पर यूरोपीय देश जर्मनी ने कहा है कि राहुल गांधी के मामले में न्यायिक स्वतंत्रता और मौलिक लोकतांत्रिक सिद्धांतों के मानक लागू होने चाहिए। बता दें, राहुल गांधी के मामले में यूरोपीय देश की यह पहली प्रतिक्रिया सामने आई है। इससे पहले अमेरिका ने राहुल गांधी मामले पर अपनी प्रतिक्रिया सामने रखी थी। अमेरिका की ओर से इस मामले में कहा गया था कि कानून के शासन और न्यायिक स्वतंत्रता के लिए सम्मान किसी भी लोकतंत्र की आधारशिला है। बता दें, जर्मन विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने एक प्रेस ब्रीफिंग के दौरान राहुल गांधी से जुड़े विवाद पर बयान दिया। जर्मन राज्य के स्वामित्व वाले अंतर्राष्ट्रीय प्रसारण डायचे वेले यानी डी डब्ल्यू पर इसे प्रसारित भी किया गया था। जर्मन विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता का कहना था कि हमने भारतीय विपक्षी राजनेता राहुल गांधी के खिलाफ पहले उदाहरण के फैसले के साथ साथ उनके संसदीय जनादेश के निलंबन पर भी ध्यान दिया है। हमारी जानकारी के अनुसार राहुल गांधी फैसले के खिलाफ अपील करने की स्थिति में है। एक अपील बताएगी कि क्या फैसला कायम है और क्या निलंबन का आधार है। हम उम्मीद करते हैं कि न्यायिक स्वतंत्रता और लोकतांत्रिक सिद्धांतों के मानकों को लागू किया जाएगा। बता दें, जर्मन विदेश मंत्रालय की प्रवक्ता की तरफ से दिए गए इस बयान पर अब कांग्रेस ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। जर्मन विदेश मंत्रालय के इस बयान पर कांग्रेस सांसद दिग्विजय सिंह ने ध्यान दिया। जर्मन विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता के बयान को रीट्वीट करते हुए दिग्विजय सिंह ने लिखा कि भारत में किस तरह से लोकतंत्र का हनन किया जा रहा है, इस बात पर जर्मन विदेश मंत्रालय की तरफ से ध्यान देने के लिए धन्यवाद। इससे पहले अमेरिका ने भी राहुल गांधी की अयोग्यता के मामले पर बयान दिया था। अमेरिकी विदेश विभाग के उप प्रवक्ता वेदांत पटेल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि अमेरिका राहुल गांधी के मामले को देख रहा है। पटेल ने कहा था, कानून के शासन और न्यायिक स्वतंत्रता के लिए सम्मान किसी भी लोकतंत्र की आधारशिला है। हम राहुल गांधी के मामले को भारतीय अदालतों में देख रहे हैं। हम अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता समेत लोकतांत्रिक मूल्यों के प्रति अपनी साझा प्रतिबद्धता पर भारत सरकार के साथ बिना शक खड़े हैं। प्रवक्ता ने कहा कि भारतीय अदालतों में चल रहे राहुल गांधी के मामले पर हमारी बराबर नजर बनी हुई है। वहीं राहुल गांधी से बातचीत के सवाल पर अमेरिकी विदेश विभाग का कहना है कि हमारे भारतीय साझेदारों के साथ हमारे जुड़ाव में हम अपने दोनों लोकतंत्रों को मज़बूत करने की कुंजी के रूप में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता सहित लोकतांत्रिक सिद्धांतों और मानवाधिकारों के संरक्षण के महत्व को उजागर करना जारी रखते हैं। इसके बाद वेदांत पटेल से पूछा गया कि क्या अमेरिका अभी भी राहुल गांधी के साथ विपक्ष के नेता के रूप में बातचीत कर रहा है। पटेल ने कहा, किसी भी देश में जहां हमारे द्विपक्षीय संबंध है, विपक्षी दलों के सदस्यों के साथ जुड़ना हमारे लिए सामान्य है। हालाँकि आपको बता दें, कांग्रेस ने राहुल गांधी की सजा के खिलाफ कोर्ट में चुनौती देने की तैयारी कर ली है। मीडिया सूत्रों के हवाले से बताया जा रहा है कि फैसले को चुनौती देने वाली याचिका भी तैयार कर ली गई है और जल्द ही अदालत में दाखिल भी किया जाएगा। पार्टी सूत्रों का कहना है कि पार्टी के शीर्ष कानूनी सलाहकार समीक्षा याचिका पर काम कर रहे हैं, जिसे एक या दो दिन में सूरत सेशन कोर्ट में दायर किया जाएगा। कांग्रेस का कहना है कि वह इस लड़ाई को कानूनी और राजनीतिक रूप यानी दोनों तरह से लड़ेगी।